नमस्कार दोस्तों, welcome back to Curious Harry for the daily dose of indian football. And सबसे पहले बात करते हैं ऑब्वियसली कल हुए धमाकेदार मुकाबले की। जी हाँ guys, India versus Kuwait 1-1 draw, what a match, what a match. I think मजा आ गया इस तरह का भाई हमें मैच देखने को मिलता है। What a quality game play भाई, मजा आ गया जिस तरह से इंडिया ने परफॉर्मेंस पुटअप की है, absolutely sheer brilliance, sheer brilliance भाई, what a performance. I think मैंने एक्सपेक्ट नहीं किया था इतना ज़्यादा हम टैक्टिकली आप, आप बोल सकते हैं कि Kuwait को डोमिनेट करेंगे। आप देखिए पर्टिकुलरली फर्स्ट हाफ में जिस तरह की इंटेंसिटी, जिस तरह का प्रेशर हमने बना के रखा, आप देखिए Kuwait के प्लेयर आप देखिए बॉल होल्ड अप ही नहीं कर पा रहे थे, जिस तरह से हम ईजिली बॉल विन कर पा रहे थे, that's a great ability. आप, आप क्योंकि लग रहा था कि फिजिकली वो हमको आउट क्लास कर देंगे, लेकिन जो हमारे प्लेयरों ने जो फिजिकलिटी, जो इंटेंसिटी फर्स्ट हाफ में दिखाई है, I think one of the I think one of the best first half under the Igor Stimac मैंने देखा है, जिस तरह से गेम प्ले देखा है। And I think Igor Stimac has done brilliant in tactically भाई, जिस तरह से उन, उन, उसने Kuwait को आउट क्लास किया है, मजा आ गया, मतलब गेम प्ले देख के मजा आ गया। This is what we needed from India against the big sides, and वही दिखाया भाई यहाँ पे इंडिया ने कि चाहे आप हमें किसी भी टीम ला-, लाइए, जो एक विनिंग मोमेंटम बन चुका है उसका कमाल था। अगर हम पॉजिटिव्स की बात करें उसके अलावा, तो I think जो प्लेयर्स में पॉजिटिव देखें तो I think obviously Naorem Mahesh Singh, what a, what a player he has. I think बंदे ने भाई जिस क्वालिटी है, absolutely brilliant, brilliant, and he should be now starter भाई, every match he should to start. I think he cemented that left wing position, चाहे आप नंबर 10 खिलाओ, लेफ्ट विंग खिलाओ, कहीं पे भी खिलाओ, he should be in this starting 11। What a player, क्या बंदे ने खेला है भाई, जिस तरह की उसकी पासिंग रेंज है, जिस तरह की होल्डिंग कैपेसिटी है। आप देखिए मेरे को लग रहा था कहीं ना कहीं फिजिकलिटी वो मार खा, मार खा जाएगा, क्योंकि थोड़ा, थोड़ा सा फिजिकली हमें लगता है कि वो उतना ज़्यादा वो नहीं है, लेकिन जिस तरह से उसने अपनी बॉडी को यूज़ किया है, जिस तरह से भाई उसने खेला है, I think really really brilliant. Chhangte ने भी भाई राइट साइड पे कुछ इंटरेस्टिंग वहाँ पे क्रॉसेस और डाले थे। And what about Sunil sir, आप जितनी बात करें उतनी कम है भाई, बंदे को कहीं पे भी आप रख दो वो कहीं से भी आके गोल मारेगा। What a volley from Sunil sir भाई, what a volley, and what a cross also from Anirudh Thapa, brilliant brilliant cross from Anirudh Thapa. अगर हम दूसरे प्लेयर की बात करते हैं, I think Jeakson Singh looks really really promising. I think he, he is, uh, every match by match, I think he is cementing that position ki I am, I am here for this position. I think, uh, now other midfielder have to fight for the other position. I, I think Jeakson Singh has secured his position. उसके अलावा ऐसे आशिक कुरुनियन मेरे को प्रॉमिसिंग लगा I think on, on that number 10 role, अगर आप ऑनेस्टली बोले तो। अनिरुद्ध सहल अब्दुल समद से थोड़ा सा ज़्यादा मेरे को मैचो लगा in terms of the passing. उसको पता है कि किस तरह से सुनील सर को रोल को कॉम्प्लीमेंट करना। आप देखिए कि आप आ-, आज के मैच में सुनील सर को इतना ज़्यादा डीप ड्रॉप नहीं होना पड़ रहा था, तो दैट्स अ ग्रेट थिंग। जिस तरह से आशिक कुरुनियन कॉम्प्लीमेंट कर रहा था, लेफ्ट साइड भी जा रहा था, राइट साइड पे भी, वो चांगते की साइड पे भी कभी कभी गया, तो ही हैज़ बिन, अगर आप पोजिशनिंग वाइज देखें तो he has been brilliant. Ball control भी उसका अच्छा था। जो एक चीज़ एक अभी भी वो लेक कर रहा है वो ऑब्वियसली फिनिशिंग, एंड एक दो शॉट उसने मतलब बाहर मार दिया, लेकिन that's the problem with all the forwards we have, uh, सिवाय कि सुनील सर, तो दैट्स द इशू।
Otherwise he has been brilliant. उसके अलावा अगर बैकलाइन की बात करें तो Sandesh Jhingan and Anwar Ali, what a performance, what a trio that has been भाई, what a मज़ा आ गया, मज़ा आ गया भाई। Sandesh Jhingan and Anwar Ali, what a pair भाई, मज़ा आ गया। जिस जितने भी अटैक देखिए, फर्स्ट हाफ में लॉन्ग बॉल से Kuwait की टेक्टिक्स थी, सेकंड हाफ से बिल्डअप से टेक्टिक्स थी, दोनों ही जगह पे उन्होंने पेनिट्रेट ही नहीं करने दिया भाई, लॉन्ग बॉल से भी नहीं, और आप बोल सकते कि जो बिल्डअप से भी पेनिट्रेट करना चाहते थे। No, there is a no allowance, there is a strong red light in the in the Indian D box from the क्यों क्या बोलते हैं कि Sandesh Jhingan and Anwar Ali. No doubt last में वो गोल आ गया, उसके बारे में भी बात करेंगे हम। आ, उसके अलावा अगर हम निखिल पुजारी एंड आकाश मिश्रा का भी देखें, I think brilliant game play दोनों की ओर से। I think जिस तरह से दोनों ने ट्रैक बैक भी किया, मेरे को तो काफ़ी इंप्रेसिव लगा टू बी ऑनेस्ट। आकाश मिश्रा ने भी फर्स्ट हाफ में एक दो बढ़िया क्रॉसेस डाले थे एंड सेकंड हाफ में भी एक क्रॉस अच्छा आया था, तो ये लुक्स ये लुक्स ब्रिलियंट। I think मेरे हिसाब से अच्छा खेला है उसने अपना रोल कल, एंड uh, निखिल पुजारी भी अच्छा खेला। uh, उसके अलावा अगर हम थोड़ी सी डाउन ग्रेड बात करें, I think जो, जो डाउन पॉइंट हुए, एक तो हमें सीखना होगा कि बड़े मैच में हमारे प्लेयरों को कैसे अपने क्या बोलते कि uh, सामने वाली टीम, देखिए Kuwait ने क्या किया कि उनको पता था कि we can't beat tactically India, तो they go on with that dirty game और माइंड गेम से खेल गए कि भाई इनको उकसाओ, और वही किया उन्होंने सेकंड हाफ में। आप देखिए कि बार बार वो लोग फाइट में आ रहे थे और हमारे प्लेयर उजर वो क्या बोलते थे उलझ रहे थे उसमें, और हमारे कोच साहब भी हो गए। मैं igor stimac से इसीलिए डिसअपॉइंटेड हूँ कि this is totally unnecessary. आप दूसरे मैच में लगातार आप रेड कार्ड ले रहे हो, आप, आप पहले मैच में ले लिया समझ में आता, अब दूसरा ये ज़रूरी नहीं था। और आप एक येलो कार्ड पे थे, फर्स्ट हाफ में आपको एक येलो कार्ड मिल चुका था, तो सेकंड हाफ में फिर क्यों वो रेड कार्ड लेने की आपको ज़रूरत पड़ी। आ-, आप देखिए इससे टीम अफेक्ट होता है, टीम का फोकस लूज होता है, वो क्लियरली आपको लास्ट के 10-15 मिनट में दिखा। अदरवाइज सेकंड हाफ में हम बहुत ब्रिलियंटली क्या बोलते हैं कि डिफेंड कर रहे थे अपने आप को, जो वन नील की लीड थी उसको अच्छी तरीके से हम मेंटेन कर रहे थे। लेकिन जो सारी फाइट हुई उसके बाद रहीम अली वाला ये रेड कार्ड हुआ, वो भी सहल अब्दुल समद की तरफ से टोटली वो था, लेकिन कोई नहीं, चलो वो तो हो गया, चलो अब उसने दे दिया। लेकिन I think coach की ओर से I think लगातार दूसरे मैच में रेड कार्ड में लेना, यानी कि आप सेमीफाइनल का क्रूशियल गेम भी मिस कर रहे हो, और उसके अलावा I think final भी मिस कर सकते हैं, क्योंकि लगातार दो मैच में रेड कार्ड लेने से दो मैच का बैन भी आ सकता है, तो वो मोस्ट प्रोबेबली आज कंफर्म हो जाएगा कि क्या दो मैच का बैन है, तो वो फाइनल भी मिस कर सकते हैं। और लेबनान के सामने क्रूशियल गेम भाई, आप, आप देखिए फील्ड के ऊपर वो और लूज किया फोकस, और जैसे ही वो हुआ सुनील सर का आप रिएक्शन देखिए, उसका भी पता चल गया कि भाई this is this is unnecessary, unnecessary था वो। एंड इसीलिए मैं डिसअपॉइंट हूँ। आपने दो चीज़ उससे लूज़ की, एक तो आपने मैच ड्रॉ किया, आप सेकंड पॉइंट फिनिश किए, आपको लेबनान के सामने खेलना पड़ेगा। लेबनान के सा-, सामने खेलने से मेरे को कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन आप, आपकी जो एक, एक हो, होती एक कॉन्फिडेंस लेवल की, आप टेबल टॉप पे जा रहे हो, वो एक अलग लेवल की होती। और दूसरा आपने, अ, फीफा में भी पॉइंट लूज़ किया, पॉइंट फाइव नाइन पॉइंट हमने लूज़ कर दिए है। नो डाउट अभी भी हम हंड्रेड रैंक पे ही है, लेकिन, अ, पॉइंट नाइन आपने फालतू में दे दिए पॉइंट फाइव नाइन पॉइंट्स जो जरूरी नहीं था, तो इसीलिए मैं डिसअपॉइंटेड हूँ Igor Stimac से। बाकी tactically he played really well and जब आपको जरूरत होगी लेबनान जैसे इंपॉर्टेंट सेमीफाइनल नॉकआउट मैच में तब वो नहीं होंगे, तो that's that will be a big loss. And उसके अलावा शायद वो क्या बोलते हैं कि फाइनल में भी ना हो अगर दो मैच का बैन आता है तो that will be remain to be seen. लेकिन this is this is unnecessary, उसका टीम के अफेक्ट पड़ा। आप देखिए अनवर अली का वो जो हुआ वो टोटली लैक ऑफ कॉन्सेंट्रेशन की वजह से था। ऐसा नहीं, ऐसा होता है बड़े डिफेंडर्स के साथ, लेकिन वो सिचुएशन इसीलिए अराइज हुआ कि इतना ज़्यादा क्या बोलते हैं कि मैच में वो स्टार्ट स्टॉप स्टार्ट स्टॉप वो हो रहा था, फाइट्स हो रहा था, तो प्लेयरों ने अपना जो कॉन्सेंट्रेशन था वो गवा दिया और उसी के चलते वो मिस्टेक भी हुई और उसी के चलते हमें खामियाजा भुगतना पड़ा वो लास्ट में गोल। इसीलिए आप देखें सुनील सर ने भी पोस्ट मैच प्रेस कॉन्फ्रेंस में क्या बोला, it feels like a loss definitely, क्योंकि आपने हाथ में आया हुआ गेम गवा दिया। एक अच्छा मौका था कि Kuwait जैसे टीम को हराने का, आ, इतने लंबे टाइम बाद आपने लास्ट टाइम 2004 में हराया था, तो लेकिन कोई नहीं, चलो इससे एक लर्निंग मिलता है कि भाई आपको किस तरह से अपनी वन नील के लीड को भी डिफेंड करना है, उतना ज़्यादा ओवर एक्साइटेड हो नहीं जाना है आपको, सामने वाली टीम आपको प्रोवोक भी करेगी, लेकिन आपको अपना क्या बोलते हैं कि हेड कूल डाउन रखना है और अपने मैच में कंटिन्यू फोकस करना है। रहीम अली के लिए भी ये लर्निंग लेसन है कि आपको किस तरह से टीम को डाउन नहीं करना है, no doubt whatever the situation raise, लेकिन आपको टीम को let down नहीं करना है। वो तो सामने प्लेयर को भी रेड कार्ड मिल गया इसलिए अच्छी बात है, नहीं तो टेन वर्सेस इलेवन में कुछ भी हो सकता है, हमको पता है एक प्लेयर जब आप डाउन होते हो तो I think learning यहाँ से काफ़ी मिले कि बड़े मैच में किस तरह से आपको अपने हेड को कूल डाउन रखना है और किस तरह से गेम को मैनेज करना है, पर्टिकुलरली अगर आपकी वन नील की लीड है, क्योंकि उज्बेकिस्तान ऑस्ट्रेलिया जैसी टीमों के सामने ये काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहेगा मेरे हिसाब से कि आप किस तरह से अगर आपको पहले लीड मिल जाती है तो आप उसको किस से मेंटेन करते हो, किस तरह से आप आ, क्या बोलते हैं कि एज ए ग्रुप डिफेंडिंग करते हो और किस तरह से गेम मैनेजमेंट I think यहाँ से काफ़ी ज़्यादा सीखना है। एंड Igor Stimac के लिए भी I think यहाँ पे लर्निंग लेसन है, let's hope कि वो भी इस बात को एक्सेप्ट करें और माने कि हाँ भाई मेरी गलती थी और इसी की बदौलत ये हुआ, लेकिन कोई नहीं। Let's move on to the other point and that is going to be FIFA ranking. मैंने मैंने जैसे बोला कि हंड्रेड पोजीशन पे ही अभी अभी हम हैं, लेकिन we have a still chance कि हम कर सकते हैं। तो overall has been a lot of learnings, lot of positives and overall a very good game from India. Let's move on to the some transfer news, exciting transfer news. So finally भाई नॉर्थ ईस्ट ने भाई अपनी साइनिंग्स यहाँ पे स्टार्ट कर दी है आफ्टर uh, क्या बोलते हैं releasing that thirteen players, तेरह प्लेयर रिलीज करने के बाद first signing domestic signing Falguni Singh, what a signing. अब midfielder, brilliant midfielder from Sreenidi Deccan, जिन्होंने भाई हीरो सुपर कप में भी बेहतरीन परफॉर्मेंस दिया था। तो फाल्गुनी सिंह को यहाँ पे भाई नॉर्थ ईस्ट ने साइन कर लिया, एक करोड़ से भी ज़्यादा की डील हुई है एंड चार पांच यहाँ पे I S L I league club इसके फाल्गुनी सिंह के लिए इंटरेस्टेड थे, लेकिन फाइनली नॉर्थ ईस्ट ने सिक्योर कर लिया। ग्रेट ग्रेट साइनिंग मेरे हिसाब से, I think perfect signing for North East United in the midfield. अगर आप इंडियन प्लेयर के हिसाब से देखें तो promising player. Moving on to the second news is regarding Himanshu Jangra, another young Indian forward की, जिसकी भाई यहाँ पे uh, दिल्ली एफसी के लिए कंफर्म हो चुके हैं। नो डाउट वो अपने क्लब में वापस आए थे, लेकिन वहाँ पे दो तीन क्लब की और की ऑफर थी, लेकिन he will stay at Delhi FC and play the I League season next season. तो ये भी एक बढ़िया बात है कि दिल्ली एफसी में अब इंटरेस्टिंग यहाँ पे अटैक बन गया है। Let's see कि दिल्ली एफसी क्या भाई नेक्स्ट सीजन I league में करती है, तो वो भी मजा आएगा। तो Himanshu Jangra will stay at Delhi FC. तो this is regarding the क्या बोलते हैं कि isl transfer news. And that's it from my side guys. I hope कि आपको वीडियो पसंद आया हो। Keep supporting indian football, don't forget to like share subscribe Curious Harry. जय हिंद, जय भारत।